तीन दिन Vaseline इस प्रकार से लगा लो, आपकी जो पलकें हैं, आईब्रोज हैं, इतनी घनी और मोटी हो जाएंगी कि ऐसा लगेगा आपने नकली पलकें लगाई हैं। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल सा उपाय लेकर आई हूँ। फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर Subscribe अभी तक नहीं किया तो Subscribe भी कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। चलिए फटाफट से देख लेते हैं इस रेमेडी को बनाने के लिए किन चीज़ों की हमें ज़रूरत लगने वाली है। सबसे पहली चीज़ मैंने यहाँ पर ली है वो है पेट्रोलियम जेली। अब यहाँ पर इसी में आपको मिलाना है एक विटामिन ई ऑयल की कैप्सूल। अब इसके बाद इसमें आपको मिलाना है करीब चार से पाँच बूंदे नारियल के तेल की। डायरेक्ट तो जो पाँच रुपये वाली जो Vaseline की डिब्बी होती है ना, मैं उसी में इस रेमेडी को बनाकर रखूँगी ताकि मुझे यहाँ वहाँ शिफ्ट ना करना पड़े, दूसरी डिब्बे में ना डालना पड़े। और इसी को मैं आईब्रोज़ और आई लैशेज़ पर यूज़ करूँगी। तो देखिए अच्छे से मिक्स कर लीजिए चम्मच के पिछले हिस्से से ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए ये। आप ले सकते हैं यहाँ पर ईयरबड या फिर जो मस्कारा आता है ना, मस्कारा का जो पुराना ब्रश होता है उसको धो करके आप ले सकते हैं, वो भी यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने ले लिया यहाँ पर ईयरबड और थोड़ा सा इस रेमेडी को ईयरबड में लगा दूंगी और इस तरीके से ना आपको अपनी आईब्रोज़ पर लगाना है, आई लैशेज़ पर लगाना है। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से अपने आईब्रोज़ और आई लैशेज़ पर लगा लीजिए। हल्के से मसाज भी देनी है आपको, आप चाहे तो फिंगर्स की मदद से दीजिए या फिर ईयरबड की मदद से अपने हल्के हल्के से मसाज भी देनी है। उसके बाद आपको लगा कर रखना है इसको और आपको लगा कर रखना है रात भर इसको अपने आईब्रोज और eyelashes पर। दोस्तों जब तक मैं इसे लगा रही हूँ तब तक आप मुझे बताइए कि आप मेरे इस वीडियो को दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं। कमेंट करके बताइएगा आपका नाम, आपकी जगह का नाम, ताकि अगली वीडियो में मैं अपनी वीडियो देखने के लिए आपको thanks कह सकूँ। मेरा पिछला thanks जाता है मोनू साहू जी को, जो कि यूपी बडाऊ से है। देखिए बिल्कुल इस प्रकार से आपको ना अच्छे से लगाना है अपने eyelashes पर, आईब्रोज पे भी आप लगा सकते हैं, जिससे कि ग्रोथ इतनी घनी होगी ना कि आपको बार बार आईब्रोज कराने की ज़रूरत पड़ जाएगी। तो दोस्तों मेरे कहने से आप भी मेरी सिंपल सी रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये रेमेडी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। वीडियो यदि आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो लाइक शेयर Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching video friends. मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।